नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Digital study 94 पर। दोस्तों, इस वीडियो के अंदर हम राजस्थान के राष्ट्रीय उद्यान एवं अभ्यारण्य, जितने भी राष्ट्रीय उद्यान हैं और अभ्यारण्य दोस्तों ये करने वाले हैं, और ये क्लास रहेगी दोस्तों हमारा फास्ट रिवीजन की, क्योंकि दोस्तों हमारे पास एग्ज़ाम नज़दीक है, टाइम बहुत कम है, तो अब समय बचा है दोस्तों कि बार बार रिपीट करने का, बार बार रिवीजन करने का। तो दोस्तों हमें फास्ट रिवीजन करना है इस वीडियो के अंदर। तो स्टार्ट करते हैं दोस्तों कि राजस्थान का राष्ट्रीय उद्यान और अभ्यारण्य। सबसे पहले बात करते हैं कि राष्ट्रीय उद्यान होते क्या दोस्तों, यानी कि राष्ट्रीय उद्यान होते क्या है, इसके बारे में बात करते हैं हम। राष्ट्रीय उद्यान को वन्य जीव के संरक्षण के लिए बनाया जाता है, जिसमें कुछ नियमों के अंतर्गत इसे चलाया जाता है दोस्तों। राष्ट्रीय उद्यान में जानवरों को रखा जाता है और इसमें पर्यटकों को आने की अनुमति दी जाती है। ठीक है दोस्तों, राष्ट्रीय उद्यानों का नियम, राष्ट्रीय उद्यानों का नियमन और नियंत्रण सरकारी यानी केंद्र सरकार के द्वारा किया जाता है तथा इसे किसी भी व्यक्ति या संस्था के व्यक्तिगत रूप से कोई भी भागीदारी नहीं होती है दोस्तों। ठीक है, अब देखते हैं दोस्तों कि अभ्यारण्य क्या है। अभ्यारण्य क्या है कि अभ्यारण्य अभ्य और अरण्य दो शब्दों से मिलकर के बना है, जिसमें अभ्य का मतलब होता है जहाँ जानवर घूम सके और अरण्य का मतलब होता है वन क्षेत्र, अर्थात वन में जानवरों के घूमने का स्थान ही अभ्यारण्य कहलाता है दोस्तों। ठीक है, अभ्यारण्य का नियमन तथा नियंत्रण राज्य सरकार और किसी अन्य संस्था के द्वारा किया जा सकता है, यानी कि राज्य सरकार और किसी अन्य संस्था के द्वारा इनका नियमन और नियंत्रण किया जा सकता है अभ्यारण्य का। ठीक है, और राष्ट्रीय उद्यान है दोस्तों उनका केंद्र सरकार करती है। नेक्स्ट दोस्तों देखते हैं कि भारत में राष्ट्रीय उद्यानों का इतिहास क्या है। ये देखते हैं कि भारत के अंदर राष्ट्रीय उद्यानों का इतिहास देखते हैं दोस्तों। भारत का प्रथम राष्ट्रीय उद्यान दोस्तों वो है हेली नेशनल पार्क। 1936 में इसकी स्थापना हुई थी और ये कहाँ पर है? उत्तराखंड के अंदर है। ठीक है, वर्तमान में जिम कार्बेट नेशनल पार्क के नाम से जाना जाता है, जो प्रथम बाघ संरक्षित स्थल है ये। ठीक है, बात करते हैं कि वर्ष 2019 के आंकड़ों के अकॉर्डिंग भारत में कुल राष्ट्रीय उद्यानों की बात करते हैं। 2019 के आंकड़ों के आधार पर भारत में कुल राष्ट्रीय उद्यान 105 है और वन्य जीव अभ्यारण्य की बात करते हैं तो पाँच सौ इक्यावन वन्य जीव अभ्यारण्य है पूरे राजस्थान के अंदर।
देश का सबसे बड़ा राष्ट्रीय उद्यान कौन सा है? देश का सबसे बड़ा राष्ट्रीय उद्यान है हेमिस राष्ट्रीय उद्यान, कहाँ पर? लेह लद्दाख के अंदर स्थित है। ठीक है, भारत में सर्वाधिक राष्ट्रीय उद्यान कहाँ पर है दोस्तों? यानी कि भारत में सर्वाधिक सर्वाधिक राष्ट्रीय उद्यान कहाँ है? वो है अंडमान निकोबार, यानी अंडमान निकोबार है दोस्तों, उसके अंदर कितने हैं? नौ। उसके बाद दोस्तों मध्य प्रदेश के अंदर है, वो है नौ दोस्तों, मध्य प्रदेश के अंदर भी नौ है। ठीक है, बात करते हैं दोस्तों कि नोट, पंजाब में कोई भी राष्ट्रीय उद्यान नहीं है। बात करते हैं यानी कि और जितने भी राजस्थान राज्य दोस्तों वहाँ पर राष्ट्रीय उद्यान है, लेकिन पंजाब के अंदर कोई भी राष्ट्रीय उद्यान नहीं है। अब बात करते हैं कि राजस्थान की, राजस्थान में वर्तमान में राष्ट्रीय उद्यान कितने हैं? यानी कि वर्तमान में राजस्थान में राष्ट्रीय उद्यान कितने हैं दोस्तों? राष्ट्रीय उद्यान है तीन। सबसे पहला बात करते हैं, सबसे पहला कौन सा है? रणथंभौर राष्ट्रीय उद्यान दोस्तों। रणथंभौर राष्ट्रीय उद्यान कहाँ पर है? यह है दोस्तों यानी सवाई माधोपुर के अंदर। स्थापना कब की गई थी? एक नवंबर 1980 के अंदर इसकी स्थापना की गई थी, यानी दर्जा दे दिया गया था। ठीक है, नेक्स्ट बात करते हैं कि वर्ष उन्नीस सौ चौहत्तर में रणथंभौर राष्ट्रीय उद्यान के अंदर, रणथंभौर राष्ट्रीय उद्यान के अंतर्गत बाघ परियोजना शुरू की गई थी। यानी कि कब की गई थी? उन्नीस सौ चौहत्तर में रणथंभौर राष्ट्रीय उद्यान के अंतर्गत बाघ परियोजना शुरू की गई, जो देश की सबसे कम क्षेत्रफल वाली बाघ परियोजना है। क्या है दोस्तों? देश की सबसे कम क्षेत्रफल वाली क्या है? बाघ परियोजना है। यह राष्ट्रीय उद्यान अरावली और विंध्याचल पर्वत श्रृंखलाओं के मध्य तीन सौ बानवे वर्ग किलोमीटर क्षेत्र में फैला हुआ है दोस्तों। ठीक है, बात करते हैं कि दक्षिण में तो है चंबल नदी, दक्षिण में है दोस्तों चंबल नदी और उत्तर में है बनास नदी। इसके दर्शनीय स्थल की बात करते हैं कि दर्शनीय स्थल क्या क्या है इसके अंदर। एक तो है दोस्तों जोगी महल, देखो, एक त्रिनेत्र गणेश मंदिर दोस्तों, ये देखने का दर्शनीय स्थल है। बात करते हैं झील की, तो झीलें की बात करते हैं तो एक झील है दोस्तों पदम तालाब, और एक है मालिक तालाब और एक है राजबाग। ये झीलें हैं दोस्तों, वो देखने लायक है दोस्तों वहाँ पर। ठीक है, तो सबसे पहला हमारा टॉपिक हो चुका है रणथंभौर राष्ट्रीय उद्यान सवाई माधोपुर वाला। ये क्या है? राष्ट्रीय उद्यान है। अब सेकंड जो राजस्थान के अंदर राष्ट्रीय उद्यान है दोस्तों, वो है आपके सामने केवला देवी राष्ट्रीय उद्यान, केवलादेव राष्ट्रीय उद्यान। बात करते हैं कहाँ पर है, ये है दोस्तों भरतपुर के अंदर। इसे दर्जा कब दिया गया था? 27 अगस्त 1981 के अंदर दोस्तों इसको दर्जा दिया गया था केवलादेव राष्ट्रीय उद्यान को। ये कहाँ पर है? भरतपुर के अंदर है। बात करते हैं कि इस राष्ट्रीय उद्यान को पक्षी प्रेमियों का तीर्थ स्थल कहा जाता है। केवलादेव राष्ट्रीय उद्यान को क्या कहा जाता है? पक्षी प्रेमियों का तीर्थ स्थल कहा जाता है और पक्षियों का स्वर्ग कहा जाता है और हिम पक्षियों का यानी भीत बसेरा कहा जाता है, यानी गीत गीत बसेरा कहा जाता है इसे। ठीक है, यूनेस्को यूनेस्को की विश्व प्राकृतिक धरोहर सूची में शामिल है दोस्तों। कौन सा? यानी केवलादेव राष्ट्रीय उद्यान है दोस्तों भरतपुर वाला, ये यूनेस्को की विश्व प्राकृतिक धरोहर दोस्तों उसमें भी शामिल है दोस्तों ये, ठीक है। केवलादेव राष्ट्रीय उद्यान एशिया में सबसे बड़ा पक्षियों का क्या है? प्रजनन क्षेत्र है। एशिया के अंदर सबसे बड़ा प्रजनन क्षेत्र क्या है? ये है कौन सा? केवलादेव राष्ट्रीय उद्यान। बात करते हैं कि इसे घना पक्षी विहार भी कहा जाता है, यानी घना पक्षी विहार के नाम से भी इसे जाना जाता है। यूनेस्को ने उन्नीस सौ पचासी में विश्व धरोहर का दर्जा प्राप्त करने वाला यह राज्य का एकमात्र अभ्यारण्य है दोस्तों। यानी कि विश्व धरोहर का दर्जा प्राप्त करने वाला राज्य का एकमात्र अभ्यारण्य कौन सा है? यानी केवलादेव राष्ट्रीय उद्यान है। कब? उन्नीस सौ पचासी के अंदर। इसका जो क्षेत्रफल है, केवलादेव राष्ट्रीय उद्यान है भरतपुर के अंदर, इसका जो क्षेत्रफल है वो है उनतीस वर्ग किलोमीटर के अंदर फैला हुआ है और जिसमें 11 वर्ग किलोमीटर में तो दोस्तों क्या है, झील झील है, ठीक है। इसमें 113 प्रजाति 113 प्रजाति के विदेशी प्रवासी पक्षी यहाँ पर आते हैं और तीन सौ बानवे प्रजातियों के भारतीय स्थानीय पक्षियों को हर वर्ष देखा जा सकता है यहाँ पर दोस्तों, ठीक है। अंतर्राष्ट्रीय पक्षी भी दोस्तों इसमें पाया जाता है, वो है सफ़ेद सारस सारस है, साइबेरियन क्रेन, ठीक है दोस्तों। ये दोस्तों हमारा फास्ट रिवीजन है और बार बार दोस्तों हमें रिवीजन करना है जिससे कि हमें सब चीज़ याद हो जाए, ठीक है। अब नेक्स्ट दोस्तों आपके सामने है कि मुकुंदरा हिल्स राष्ट्रीय उद्यान, ये है एक राष्ट्रीय उद्यान कौन सा, तीसरे नंबर का। राजस्थान के अंदर कितने राष्ट्रीय उद्यान है? तीन राष्ट्रीय उद्यान है राजस्थान के अंदर। तो मुकुंदरा हिल्स राष्ट्रीय उद्यान कहाँ पर है दोस्तों? मुकुंदरा हिल्स राष्ट्रीय उद्यान है कोटा के अंदर। दर्जा कब दिया गया था दोस्तों? दर्जा 9 जनवरी 2012 को इसे दर्जा दिया गया था, ठीक है। टाइगर रिजर्व का दर्जा कब दिया गया था? टाइगर रिजर्व का दर्जा दिया गया है दोस्तों, यानी कि 10 अप्रैल 2013 को टाइगर रिजर्व का दर्जा दे दिया गया है। तो हमारे सामने दोस्तों तीन हो चुके हैं, कौन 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 से राष्ट्रीय उद्यान? राजस्थान में कितने राष्ट्रीय उद्यान है? वो है तीन, ठीक है। अब बात करते हैं कुछ महत्वपूर्ण तथ्य, राष्ट्रीय उद्यानों से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण तथ्य की बात करते हैं। भारत का सबसे बड़ा राष्ट्रीय उद्यान कौन सा है? तो भारत का सबसे बड़ा राष्ट्रीय उद्यान है हेमिस राष्ट्रीय उद्यान दोस्तों। हेमिस राष्ट्रीय उद्यान कहाँ है? ये भारत का सबसे बड़ा राष्ट्रीय उद्यान है दोस्तों, यानी कि वर्ष 1981 में लेह लद्दाख में स्थापित है ये। यानी कब किया गया था? वर्ष 1981 के अंदर। और कहाँ पर यह? लेह लद्दाख में स्थापित है। यह चौवालीस सौ वर्ग किलोमीटर क्षेत्र में फैला हुआ है। कितने? यानी कि ये चौवालीस सौ वर्ग किलोमीटर क्षेत्र में फैला हुआ है। कौन सा? ये लेह लद्दाख के अंदर कौन सा? हेमिस राष्ट्रीय उद्यान दोस्तों, यानी हेमिस राष्ट्रीय उद्यान किसमें? चौवालीस सौ वर्ग किलोमीटर क्षेत्र में फैला हुआ है।
अब बात करते हैं कि भारत का सबसे छोटा राष्ट्रीय उद्यान कौन सा है। भारत का सबसे बड़ा राष्ट्रीय उद्यान कौन सा है? वो तो हेमिस राष्ट्रीय उद्यान। अब भारत का सबसे छोटा राष्ट्रीय उद्यान कौन सा है दोस्तों? यानी कि भारत का सबसे राष्ट्र छोटा राष्ट्रीय उद्यान है साउथ बटन आइलैंड राष्ट्रीय उद्यान। ये कहाँ है दोस्तों? यानी कि अंडमान निकोबार, अंडमान निकोबार के अंदर है। उन्नीस सौ सत्तासी में दोस्तों इस, इसको दर्जा दिया गया था उन्नीस सौ सत्तासी के अंदर। और ये सिर्फ और सिर्फ दोस्तों यानी कि 0.03 वर्ग किलोमीटर के अंदर दोस्तों है दोस्तों। साउथ बटन आइलैंड राष्ट्रीय उद्यान सबसे छोटा है राष्ट्रीय उद्यान है। बात करते हैं कि राजस्थान का सबसे बड़ा राष्ट्रीय उद्यान रणथंभौर राष्ट्रीय उद्यान है। राजस्थान का सबसे बड़ा राष्ट्रीय उद्यान कौन सा है दोस्तों? वो है रणथंभौर राष्ट्रीय उद्यान, जो सवाई माधोपुर में स्थित है तथा इसे बाघों का घर भी कहा जाता है। क्या कहा जाता है? इसे बाघों का घर भी कहा जाता है। भारत में वन्य जीवों की रक्षा करने एवं उनका संरक्षण करने हेतु उन्नीस सौ बहत्तर में केंद्र सरकार के द्वारा वन्य जीव संरक्षण अधिनियम लागू किया गया था दोस्तों। यानी कि वन्य जीवों की रक्षा करने के लिए और उनके संरक्षण के लिए उन्नीस सौ बहत्तर में केंद्र सरकार ने क्या किया है? वन्य जीव संरक्षण अधिनियम लागू किया है दोस्तों। ठीक है, नेक्स्ट पॉइंट की बात करते हैं कि मुकुंदरा हिल्स अभ्यारण्य कहाँ है दोस्तों? कोटा के अंदर। यानी कि मुकुंदरा हिल्स अभ्यारण्य दोस्तों में पाए जाने वाला विशेष प्रजाति का जो तोता, जिसे हीरामन तोता तथा हिंदुओं का आकाश लोचन भी कहा जाता है। हीरामन तोता कहाँ पाया जाता है? मुकुंदरा हिल्स अभ्यारण्य के अंदर पाया जाता है, जिसे आकाश लोचन भी कहते हैं हिंदुओं का। ठीक है, अब बात करते हैं, ये तो हो गई दोस्तों नेशनल और कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट हो गए। अब राजस्थान के प्रमुख अभ्यारण्य की बात करते हैं, यानी कि राजस्थान के प्रमुख अभ्यारण्य की बात करते हैं कि राजस्थान के अंदर कौन-कौन से प्रमुख अभ्यारण्य हैं, इनकी बात करते हैं। सबसे पहले आपके सामने दोस्तों यानी कि सरिस्का अभ्यारण्य, ये कहाँ पर है दोस्तों? ये है आपके सामने अलवर के अंदर। स्थापना कब हुई थी दोस्तों, दर्जा कब दिया गया था इसको? इसको 1 नवंबर 1955 के अंदर इसे दर्जा दिया गया था सरिस्का अभ्यारण्य। ठीक है दोस्तों, राजस्थान का प्रमुख अभ्यारण्य है जिसमें सबसे पहला है सरिस्का अभ्यारण्य। दर्जा कब दिया गया था? 1 नवंबर 1955 के अंदर। कितने वर्ग किलोमीटर में फैला हुआ है? चार सौ उनतीस पॉइंट तेईस वर्ग किलोमीटर के अंदर फैला हुआ है। ठीक है, अलवर का सरिस्का अभ्यारण्य की बात करते हैं, यानी कि सरिस्का अभ्यारण्य की स्थापना रियासत काल में ही हो गई थी दोस्तों, किंतु राज्य सरकार ने इसे वर्ष 1955 में अभ्यारण्य घोषित कर दिया था। यानी कि इसकी स्थापना तो रियासत काल में हो गई थी, अलवर रियासत थी उस वक्त ही, लेकिन अभ्यारण्य जो घोषित किया था वो किया था दोस्तों 1955 के अंदर। ठीक है, राजस्थान में मोर पक्षियों का सर्वाधिक घनत्व इसी अभ्यारण्य, यानी कि जो मोर पक्षी है मोर, उनका सर्वाधिक जो घनत्व है दोस्तों वो कौन से अभ्यारण्य के अंदर है? इसी अभ्यारण्य के अंदर है, सरिस्का अभ्यारण्य के अंदर। ठीक है, अब बात करते हैं दोस्तों कि वर्ष 1978 में सरिस्का अभ्यारण्य को बाघ बचाओ परियोजना लागू की गई थी, यानी कि 1978 की बात है। सरिस्का अभ्यारण्य यानी अलवर में बाघ बचाओ परियोजना लागू की गई थी, बाघ बचाओ परियोजना लागू की गई थी सरिस्का अभ्यारण्य में। ठीक है, सरिस्का अभ्यारण्य की बात करते हैं अलवर के अंदर तो कौन कौन से है, यानी कि पांडुपोल हनुमान मंदिर कहाँ पर स्थित है, यानी कि सरिस्का अभ्यारण्य के अंदर है। नीलकंठ महादेव का मंदिर यहाँ पर स्थित है और भरतरी का जो मंदिर है दोस्तों ये भी अलवर के अंदर है, सरिस्का अभ्यारण्य के अंदर स्थित है। ठीक है, बात करते हैं सरिस्का अभ्यारण्य में प्रसिद्ध यानी कि जो मांडव ऋषि है, यानी कि जो मांडव ऋषि की तपोभूमि ताल वृक्ष यहाँ पर क्या स्थित है, कौन सा है सरिस्का अभ्यारण्य में मांडव जो ऋषि है उसकी तपोभूमि ताल वृक्ष कहाँ स्थित है, इसके अंदर सरिस्का अभ्यारण्य के अंदर स्थित है। सरिस्का अभ्यारण्य में राजस्थान पर्यटन विभाग के द्वारा यानी राजस्थान पर्यटन विभाग के द्वारा संचालित होटल टाइगर डेन स्थित है। कौन सी? होटल टाइगर डेन दोस्तों इसमें स्थित है। वो किसके द्वारा संचालित है? राजस्थान पर्यटन विभाग के द्वारा संचालित की गई है। अब देखते हैं दोस्तों हमारा पहला जो सरिस्का अभ्यारण्य ये हो चुका है अलवरवाड़ा, राजस्थान के प्रमुख अभ्यारण्य की बात कर रहे हैं। सेकंड नंबर का जो अभ्यारण्य वो है सीता माता अभ्यारण्य। कौन सा है दोस्तों? सीता माता अभ्यारण्य सेकंड नंबर का है। ये कहाँ पर है? ये है दोस्तों प्रतापगढ़ के अंदर। इसको दर्जा कब दिया गया था? दो जनवरी, दो जनवरी दोस्तों, यानी कि दो जनवरी 1979 को दोस्तों इसको दर्जा दिया गया था। ठीक है दोस्तों, दो जनवरी, दो जनवरी के अंदर दोस्तों 1979 के अंदर इसे क्या दिया गया था? दर्जा दिया गया था। बात करते हैं यानी चार सौ बाईस पॉइंट चौरानवे वर्ग किलोमीटर के अंदर ये फैला हुआ है सीता माता अभ्यारण्य। कहाँ पर है? प्रतापगढ़ के अंदर है। सीता माता अभ्यारण्य में सर्वाधिक बांस एवं सागवान के वृक्ष पाए जाते हैं। दोस्तों बांस एवं सागवान के वृक्ष कहाँ पाए जाते हैं? वो पाए जाते हैं सीता माता अभ्यारण्य के अंदर। दोस्तों ये है हमारा दोस्तों फास्ट रिवीजन। दोस्तों फटाफट रिवीजन है। राष्ट्रीय उद्यान एवं अभ्यारण्य दोस्तों हम इसी वीडियो के अंदर कंप्लीट करेंगे। और इसको दोस्तों आप इसकी स्पीड, अगर आपको लगता है कि स्पीड कम है और तो आप इसकी स्पीड बढ़ा सकते हो दोस्तों। इसकी स्पीड सेटिंग में जा कर के आप स्पीड बढ़ा करके देख सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन हाँ, बार बार देखोगे दोस्तों, बार बार रिपीट करोगे, बार बार रिवीजन करोगे दोस्तों तो ये सब कुछ याद हो जाएगा। ठीक है, उसके बाद में दोस्तों हम प्रश्न भी करने वाले हैं इनके सारे के सारे। सीता माता अभ्यारण्य प्रतापगढ़ के अंदर है। उडन गिलहरी पाई जाती है, यानी कि बोलते हैं कि उडन गिलहरी कहाँ पाई जाती है, वो है सीता माता अभ्यारण्य के अंदर। विश्व में एकमात्र इसी अभ्यारण्य में पाई जाती है, विश्व का एकमात्र अभ्यारण्य जिनके जिसके अंदर क्या पाई जाती है, उडन गिलहरी पाई जाती है। ठीक है, सीता माता अभ्यारण्य से होकर के जाखम नदी दोस्तों यानी कि प्रतापगढ़ के अंदर है, जाखम नदी गुजरती है सीता माता अभ्यारण्य से निकल करके।
यहाँ सर्वाधिक जैव विविधता यानी कि जैव विविधता मौजूद है। बात करते हैं कि सीता माता अभ्यारण्य में लवकुश नामक दो जल स्रोत पाए जाते हैं। यानी कि जो सीता माता अभ्यारण्य दोस्तों, लव कुश यानी लव और एक कुश, एक तो लव है और एक कुश है दोस्तों, ये दो क्या पाए जाते हैं, जल स्रोत इसमें पाए जाते हैं। सीता माता अभ्यारण्य में लुप्त प्रजाति का पशु चौसिंगा हिरण पाया जाता है। एक लुप्त लुप्त प्रजाति का पशु है, कौन सा? चौसिंगा हिरण ये यहाँ पर पाया जाता है। बात करते हैं कि सीता माता अभ्यारण्य में भारत में हिमालय के पश्चात सर्वाधिक यानी कि वन औषधियाँ कहाँ पाई जाती है? सीता माता अभ्यारण्य में पाई जाती है। हिमालय के बाद में सर्वाधिक जो वन औषधियाँ पाई जाती है वो कहाँ पाई जाती है? सीता माता अभ्यारण्य कहाँ? प्रतापगढ़ के अंदर पाई जाती है। इसे दोस्तों यानी इसे रेड फ्लाइंग रिकरल पेवेरिस्टा एल्विवेंटी कहा जाता है, यानी कि रेड फ्लाइंग रिकरल पेवेरिस्टा एल्विवेंटी कहा जाता है दोस्तों। इसे क्या कहा जाता है? ये कहा जाता है रेड फ्लाइंग रिकलर पेवेरिस्टा पे पेवेरिस्टा एल्विवेंटी कहा जाता है। ठीक है, किसे? यानी कि जो सीता माता अभ्यारण्य इसे। मरु वन्य जीव अभ्यारण्य थर्ड नंबर है दोस्तों आपके सामने, यानी कि मरु जीव अभ्यारण्य जैसलमेर तथा बाड़मेर के अंदर है ये, जैसलमेर बाड़मेर के अंदर है। दर्जा कब दिया गया था? दर्जा दिया गया था यानी 4 अगस्त 1980 के अंदर इसे दर्जा दे दिया गया था। मरु वन्य जीव अभ्यारण्य जैसलमेर और बाड़मेर दोनों में दोस्तों फैला हुआ है ये। ठीक है, बात करते हैं मरु उद्यान राजस्थान में क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे बड़ा अभ्यारण्य है। सबसे बड़ा अभ्यारण्य कौन सा है? मरु उद्यान क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे बड़ा अभ्यारण्य है दोस्तों। अब बात करते हैं मरु अभ्यारण्य में राजस्थान में राज्य पक्षी गोडावन, यानी कि राज्य पक्षी गोडावन और राज्य पशु चिंकारा को संरक्षण दिया गया, यानी कि राज्य पक्षी गोडावन मरु उद्यान में है और चिंकारा जो राज्य पशु दोस्तों वो इसमें संरक्षण दिया गया है। मरु उद्यान में पाए जाने वाले जीवों में प्रसिद्ध रेगिस्तानी सांप है कौन सा? पीवना सांप पाया जाता है इसके अंदर। कौन सा? मरु उद्यान जैसलमेर बाड़मेर वाला, इसके अंदर पीवना सांप पाया जाता है। बात करते हैं मरु उद्यान, मरु अभ्यारण्य जैसलमेर के एक भाग को, यानी कि जैसलमेर का जो एक भाग को आकलवुड फॉसिल पार्क, यानी कि जैसलमेर का एक भाग है उसको आकलवुड फॉसिल पार्क कहा जाता है, जहां 18 करोड़ वर्ष पुराने वृक्ष के अवशेष पाए गए हैं। यानी 18 वर्ष पुराने क्या वृक्ष के अवशेष पाए गए हैं दोस्तों आकलवुड फॉसिल पार्क के अंदर। ये हो चुके हैं दोस्तों राजस्थान के तीन अभ्यारण्य हो चुके हैं। अब चौथा अभ्यारण्य देखते हैं आपके सामने है कि माउंट आबू अभ्यारण्य ये कहाँ पर स्थित है? तो दोस्तों ये है आपके सामने सिरोही के अंदर स्थित है। दर्जा कब दिया गया था? 15 अप्रैल 2008 को ये माउंट आबू अभ्यारण्य सिरोही के अंदर इसे दर्जा दिया गया था। 326.100 किलोमीटर स्क्वायर के अंदर ये फैला हुआ है।
सिरोही जिले में माउंट आबू पर्वत पर स्थित राजस्थान का सबसे सबसे ऊंचाई पर स्थित अभ्यारण्य, यानी सबसे ज़्यादा ऊंचाई पर स्थित कौन सा है? माउंट आबू अभ्यारण्य है। माउंट आबू अभ्यारण्य में जंगली मुर्गों को संरक्षण दिया गया है, यानी कि जंगली मुर्गे कहाँ पाए जाते हैं? वो है माउंट आबू अभ्यारण्य के अंदर। बात करते हैं इस अभ्यारण्य में डिकिल पटेरा आबू एंसिस, यानी कि डिकिल पटेरा आबू एंसिस नामक पौधा पाया जाता है। डिकिल पटेरा आबू एंसिस नामक क्या पाया जाता है? एक पौधा पाया जाता है। कौन से अभ्यारण्य के अंदर? इस अभ्यारण्य के अंदर दोस्तों, ठीक है, माउंट आबू अभ्यारण्य के अंदर। अब बात करते हैं दोस्तों नोट। नोट है कि राज्य सरकार के द्वारा सिरोही और जालोर में यानी भालुओं की संरक्षण प्रदान करने हेतु, यानी कि भालुओं को संरक्षण प्रदान करने के लिए कहाँ पर राज्य सरकार ने सिरोही और जालोर में भालुओं की संरक्षण प्रदान करने हेतु सुधा माता यानी सुधा माता भालू अभ्यारण्य, सुधा माता भालू अभ्यारण्य बनाने की योजना विकसित की है दोस्तों, ठीक है। यानी कि भालुओं को बचाने के लिए, यानी कि भालू है, भालुओं को संरक्षण के लिए दोस्तों सिरोही और जालोर में, सिरोही और जालोर के अंदर सुंधा माता भालू अभ्यारण्य बनाने की योजना विकसित की है। बात करते हैं गुरु शिखर इसी अभ्यारण्य में प्रसिद्ध है। गुरु शिखर की जो चोटी है वो भी इसी अभ्यारण्य में स्थित है दोस्तों, ठीक है, माउंट आबू अभ्यारण्य के अंदर। हमारे जो राजस्थान के अभ्यारण्य वो हो चुके हैं दोस्तों चार। अब आता है दोस्तों पाँचवें नंबर का ताल छापर अभ्यारण्य। ताल छापर अभ्यारण्य कहाँ दोस्तों? ये है चूरू के अंदर। दर्जा कब दिया गया था दोस्तों? दर्जा दिया गया था चार अक्टूबर उन्नीस सौ बासठ के अंदर इसे ताल छापर अभ्यारण्य को दर्जा दिया गया था। बात करते हैं ताल छापर की, यानी कि ताल छापर अभ्यारण्य में काले हिरण को संरक्षण दिया गया है। चूरू के अंदर कौन सा है ताल छापर अभ्यारण्य? चार अक्टूबर उन्नीस सौ बासठ के अंदर क्या दिया गया? दर्जा दिया गया था और काले हिरण को संरक्षण दिया गया है ताल छापर अभ्यारण्य के अंदर। ताल छापर अभ्यारण्य को प्रभावी पक्षी यानी प्रवासी पक्षी कुर्जा की शरण स्थल भी कहा जाता है, यानी कि ताल छापर अभ्यारण्य को जो प्रवासी पक्षी है कुर्जा की शरण स्थल भी कहा जाता है। इस अभ्यारण्य में कुल चौंतीस किस्म की घास उगती है दोस्तों। कौन सा? इस अभ्यारण्य के अंदर दोस्तों ताल छापर अभ्यारण्य है चूरू के अंदर, इसके अंदर चौंतीस किस्म की घास उगती है। इन सब घासों में उगने वाली मोथिया, यानी कि इन सब घास चौंतीस प्रकार की घास उगती है। इनमें से एक घास है मोथिया, जिसका नाम साइप्रस रोटेंडस है, साइप्रस रोटेंडस है। यह पहली बरसात में अंकुरित होकर के सितंबर माह तक हरी रहने वाली यह घास कृष्ण मृगों की सबसे पसंदीदा घास है दोस्तों। यानी कृष्ण जो मृग होते हैं, काले हिरण होते हैं, उनकी सबसे पसंदीदा घास कौन सी है दोस्तों? वो है मोतिया, जिसका नाम है साइप्रस रोटेंडस नाम इसका है दोस्तों, ठीक है।
अब है नोट, जोधपुर जिले में फलोदी के निकट स्थित खींचन गांव में, खींचन गांव को कुर्जा पक्षियों की शरणस्थली कहा जाता है। यानी एक है जोधपुर जिले में जो फलोदी के निकट, जोधपुर जिले में फलोदी के निकट खींचन गांव को कुर्जा पक्षियों की शरणस्थली कहा जाता है दोस्तों, ठीक है। अब हो चुके हैं दोस्तों पाँच। अब छठे नंबर का देखते हैं। छठे नंबर का जो अभ्यारण्य वो है फुलवारी की नाल अभ्यारण्य। ये कहाँ पर है दोस्तों? ये है दोस्तों उदयपुर के अंदर। दर्जा कब दिया गया था? 6 अक्टूबर 1883 को, यानी कि अठारह सौ तिरासी के अंदर फुलवारी की नाल जो अभ्यारण्य है दोस्तों उदयपुर के अंदर, इसे दर्जा दे दिया गया था। उदयपुर के अंदर है। इस अभ्यारण्य की पहाड़ी से सोम, मानसी और वाकल नदी का उद्गम स्थल उद्गम होता है दोस्तों। कौन सी? फुलवारी के नाल अभ्यारण्य है और इस अभ्यारण्य की एक पहाड़ी है दोस्तों, उससे सोम, मानसी और बाकल नदी का उद्गम होता है। यह अभ्यारण्य महाराणा प्रताप की कर्म स्थली है दोस्तों, यानी कि महाराणा प्रताप की कर्म स्थली कौन सी है दोस्तों? यानी कि ये, ये फुलवारी की नाल अभ्यारण्य है, ठीक है। सज्जनगढ़ अभ्यारण्य कहाँ पर है दोस्तों? तो अब बात करते हैं सज्जनगढ़ अभ्यारण्य कहाँ पर है। तो दोस्तों सज्जनगढ़ अभ्यारण्य उदयपुर के अंदर 17 फरवरी 1987 को इसे दर्जा दिया गया था। आठवां नंबर का जो अभ्यारण्य है जयसमंद अभ्यारण्य, ये भी कहाँ है दोस्तों? ये भी उदयपुर के अंदर है। इसको जो दर्जा दिया गया था 1 नवंबर 1955 के अंदर इसे दर्जा दिया गया था, ठीक है। जयसमंद अभ्यारण्य कहाँ पर है? यानी कि उदयपुर के अंदर है। इसका जो उपनाम है जलचरों की बस्ती, यानी कि जलचरों की बस्ती से कहा जाता है। यह अभ्यारण्य बाहरी पक्षी की आश्रय स्थल है, यानी कि जो बाहर की बाहर के जो पक्षी आते हैं उनका आश्रय स्थल है रहा है। यह अभ्यारण्य बघेरों के लिए प्रसिद्ध है दोस्तों, यानी कि जो बघेरे होते हैं ना, बघेरे, यानी ये जो अभ्यारण्य है वो बघेरों के लिए क्या है, प्रसिद्ध है दोस्तों, ठीक है। तो हमारा हो चुका है आठ, यानी कि आठ जो अभ्यारण्य राजस्थान के वो हो चुके हैं। जयसमंद अभ्यारण्य हो चुका है उदयपुर का। अब बात करते हैं नौवें नंबर का। नौवें नंबर का अभ्यारण्य दोस्तों आपके सामने सरिस्का ए अभ्यारण्य। एक तो है सरिस्का अभ्यारण्य, वो भी अलवर के अंदर है, और एक और है दोस्तों यानी कि सरिस्का ए अभ्यारण्य, ये कहाँ पर है? ये भी अलवर के अंदर स्थित है, ठीक है। बात करते हैं सरिस्का ए अभ्यारण्य की, यानी कि 20 जून 2012 की बात है को राज्य सरकार के द्वारा सरिस्का ए अभ्यारण्य की घोषणा की गई थी। कब? 20 जून 2012 को घोषणा की गई थी राज्य सरकार के द्वारा। और वर्तमान क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे छोटा अभ्यारण्य कौन सा है? यही है, यानी कि वर्तमान क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे छोटा अभ्यारण्य कौन सा है? यानी कि सरिस्का ए अभ्यारण्य दोस्तों, यानी सरिस्का ए अभ्यारण्य अलवर के अंदर वर्तमान में राजस्थान में यानी सबसे छोटा अभ्यारण्य कौन सा है? यही है कौन सा? सरिस्का ए अभ्यारण्य, सरिस्का ए अभ्यारण्य।
नेक्स्ट है दोस्तों मतलब दसवें नंबर का, यानी कि दसवें नंबर का राजस्थान का अभ्यारण्य है दोस्तों कुंभलगढ़ अभ्यारण्य। तो कुंभलगढ़ कहाँ है दोस्तों? राजसमंद और पाली पर, यानी कि राजसमंद और जो पाली है दोस्तों वहाँ पर इस पे इसके राजसमंद और पाली में दोस्तों ये दोनों में है कुंभलगढ़ अभ्यारण्य। कुंभलगढ़ अभ्यारण्य में भेड़ियों की संरक्षण दिया गया है। किसको? भेड़ियों को संरक्षण दिया गया है। और इसी अभ्यारण्य में रणकपुर का जैन मंदिर स्थित है दोस्तों, यानी कि जो रणकपुर का जैन मंदिर है पाली के अंदर, वो इसी अभ्यारण्य के अंदर स्थित है, कुंभलगढ़ अभ्यारण्य के अंदर। बात करते हैं ग्यारहवें नंबर की, रावली टॉडगढ़ अभ्यारण्य। रावली टॉडगढ़ अभ्यारण्य की बात करते हैं, राजस्थान का अभ्यारण्य है। अजमेर में, पाली में और राजसमंद तीनों डिस्ट्रिक्ट के अंदर ये फैला हुआ है दोस्तों, ठीक है। राज्य सरकार ने हाल ही में कुंभलगढ़ जो कुंभलगढ़ अभ्यारण्य और रावली टोड अभ्यारण्य को मिला करके, एक तो है कुंभलगढ़ अभ्यारण्य करवाया था और एक रावली टोड अभ्यारण्य को मिला करके राष्ट्रीय उद्यान बनाने का प्रस्ताव पारित किया गया है दोस्तों। किसने? राज्य सरकार ने। राज्य सरकार ने एक प्रस्ताव पारित किया है कि कुंभलगढ़ अभ्यारण्य और रावली टोड अभ्यारण्य को मिलाकर के एक राष्ट्रीय उद्यान बना दिया जाए। अब है दोस्तों बारहवें नंबर, यानी कि बस्सी। कौन सा है? बस्सी अभ्यारण्य। बारहवां नंबर है दोस्तों आपके सामने बस्सी अभ्यारण्य। ये कहाँ पर है दोस्तों? बस्सी अभ्यारण्य है चित्तौड़गढ़ के अंदर, यानी कि चित्तौड़गढ़ के अंदर है। जालेश्वर महादेव का पौराणिक आस्था स्थल है दोस्तों, यानी जालेश्वर, जालेश्वर महादेव है दोस्तों, उसका पौराणिक आस्था स्थल है कौन सा? चित्तौड़गढ़ बस्सी अभ्यारण्य दोस्तों, ठीक है। अब बात करते हैं भैंसरोडगढ़ अभ्यारण्य, यानी कि तेरहवां नंबर का बात करते हैं। तेरहवां नंबर का कौन सा है दोस्तों? यानी भैंसरोडगढ़ का अभ्यारण्य। भैंसरोडगढ़ का अभ्यारण्य कहाँ पर है? ये है दोस्तों चित्तौड़गढ़ के अंदर। इस अभ्यारण्य यानी कि यह अभ्यारण्य चम्बल नदी और जनी नदी के संगम पर स्थित है। कौन सा? चम्बल नदी और जो जनी नदी है दोस्तों उसके संगम पर स्थित है तथा इस अभ्यारण्य में घड़ियाल व मगरमच्छ पाए जाते हैं। घड़ियाल जो घड़ियाल और मगरमच्छ दोस्तों वो पाए जाते हैं किसके अंदर? भैंसरोडगढ़ अभ्यारण्य के अंदर। वो ये कहाँ पर है? चित्तौड़गढ़ के अंदर है, ठीक है। अब है दोस्तों रामगढ़ विषधारी अभ्यारण्य। ये दोस्तों कहाँ पर है? ये बूंदी के अंदर है। अब सिर्फ और सिर्फ दोस्तों आपको ये याद रखना है कि यानी कि अभ्यारण्य का नाम और ये कहाँ पर स्थित है दोस्तों, ठीक है, यही पूछे जाएंगे। तो रामगढ़ विषधारी अभ्यारण्य कहाँ पर है? तो रामगढ़ विषधारी अभ्यारण्य बूंदी के अंदर है। शेरगढ़ अभ्यारण्य कहाँ है? तो ये है बारह के अंदर। शेरगढ़ का किला भी वहाँ पर ही है और बारह के अंदर शेरगढ़ अभ्यारण्य है। सांपों का शरण स्थल कहा जाता है इसको, ठीक है। अब बात करते हैं कि राम सागर का बिहारी अभ्यारण्य ये कहाँ पर है? ये है दोस्तों राम सागर, राम सागर का जो बिहारी अभ्यारण्य है वो धौलपुर के अंदर स्थित है। केसरबाग अभ्यारण्य कहाँ पर है? केसरबाग अभ्यारण्य दोस्तों ये भी धौलपुर के अंदर है। नाहरगढ़ अभ्यारण्य तो सबको पता है कि नाहरगढ़ अभ्यारण्य कहाँ है? जयपुर के अंदर है। इस अभ्यारण्य में जैविक उद्यान स्थापित है दोस्तों। क्या है? जैविक उद्यान क्या है? स्थापित है।
बात करते हैं दोस्तों उन्नीसवें नंबर का, तो उन्नीसवें नंबर का दोस्तों है जमवा रामगढ़ अभ्यारण्य, ये भी जयपुर के अंदर ही है। कैला देवी अभ्यारण्य कहाँ पर दोस्तों? ये करौली के अंदर है। और लास्ट जो अभ्यारण्य आपके सामने सवाई मानसिंह अभ्यारण्य दोस्तों, सवाई मानसिंह अभ्यारण्य सवाई माधोपुर के अंदर स्थित है दोस्तों। तो ये हो चुके हैं दोस्तों हमारे जो राष्ट्रीय उद्यान, राष्ट्रीय उद्यान और जो अभ्यारण्य दोस्तों ये कंप्लीट हो चुके हैं। तो दोस्तों यह वीडियो कैसी लगी दोस्तों आपको, आपके लिए अगर हेल्पफुल रहती है तो एक लाइक ज़रूर कीजिएगा दोस्तों। और अगर आप हमारे यूट्यूब चैनल पर नए हो तो प्लीज़ यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और पास में बेल आइकन उसे भी प्रेस कर लीजिएगा। जैसे ही मैं वीडियो डालूंगा आपके पास सबसे पहले नोटिफिकेशन पहुंच जाएगा। तो इस वीडियो के अंदर यहाँ तक ही, नेक्स्ट वीडियो के अंदर दोस्तों हम इसके बाद दोस्तों इनके क्वेश्चन भी लेके आऊँगा। तो इस वीडियो के अंदर यहाँ तक ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर। बहुत बहुत धन्यवाद, थैंक यू वेरी मच दोस्तों। जय हिंद, जय भारत।